इधर मौसम विभाग ने बिहार और यूपी में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है मौसम विभाग का ये कहना है कि आने वाले 24 गंटों में बिहार यूपी के साथ-साथ कुछ राज्यों में भारी बारिश हो सकती है बिहार में लगातार हो रही बारिश से कई जगों पर बार जैसे हालात हो गए हैं लेकिन मौसम विवाग का कहना है कि अभी लोगों को बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है मौसम विवाग के मुताबिक बिहार और उत्तरप्रदेश के साथ साथ और भी कई राजियों में भारी बारिश हो सकती है 18 जून तक राजि के 11 जिलों के लिए भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है वहीं 13 जिलों के लिए औरेंज अलर्ट और अन्नी के लिए यलो अलर्ट जारी किया गया है बिहार में 18 जून तक राजि के 11 जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी बिहार में 13 जिलों के लिए औरेंज अलर्ट जारी बिहार के कुछ जीलों के लिए ये लो अलर्ट जारी किया गया है, जारखंड के भी कुछ हिस्सों में भारी बारिश की आशंका है, और इशा और पश्चिम मंगाल में भी भारी बारिश की आशंका है, कूंकन और गोवा में भी मुसलाधार बारिश की आशंका है मौसम विभाग के मुताबिक सिक्किमपुर वोत्तर भारत केरल और मध्यप्रदेश के कुछ हिस्सों में और विदर्भ में भी एक या दो स्थानों पर हलकी से मध्यम बारिश के साथ-साथ कुछ जगों पर भारी बारिश की आशंका है इधर मौसम विभाग ने दिल्ली में भी बारिश की संभावना वेक्त की है हाला कि दिल्ली को मौनसून के लिए अभी एक सप्ता का इंतजार करना पड़ सकता है